सो हेलो गाइज़, कैसे हैं? I hope कि आप अच्छे होंगे। तो गाइज़ आज का ये वीडियो आप सभी लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हैं, मेरे पास यहाँ पे एक रियलमी का फ़ोन आया हुआ है और अगर इस फ़ोन की मैं आपको प्रॉब्लम दिखाने की कोशिश करूँ तो जैसे ही मैं फ़ोन का पावर की यहाँ पे प्रेस कर रहा हूँ तो फ़ोन वाइब्रेट करके यहाँ पे ऑन भी हो रहा है और आपको स्क्रीन पे लोगो भी नज़र आ रहा होगा, रियलमी का यहाँ पे लोगो भी आ चुका है। लेकिन यहाँ पे एक चीज़ नोटिस करेंगे, फ़ोन की जो डिस्प्ले की लाइट है वो गाइस काफ़ी कम दिखाई दे रही है, मतलब काफ़ी कम लाइट आ रही है। इसमें लाइट का ऐसा लग रहा है कि लाइट का प्रॉब्लम है। और नीचे अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो डाउनलोडिंग not completed का एक एरर आया हुआ है और साथ में गाइज इसकी जो लाइट है वो भी काफ़ी कम जल रही है। जैसा कि स्क्रीन पे आप देख रहे हैं, इसकी जो ब्राइटनेस है वो काफ़ी कम है अभी फ़िलहाल कंडीशन में। तो ऐसा लग रहा है कि फ़ोन के अंदर कहीं ना कहीं लाइट का जो सेक्शन है उसमें भी प्रॉब्लम है और साथ में यहाँ पे इसमें फ्लैशिंग का भी प्रॉब्लम हो सकता है और साथ में इसमें ई एम एम सी रिलेटेड भी प्रॉब्लम हो सकता है। जैसा कि आप यहाँ पे नीचे एक, एक एरर देख रहे हैं, download not completed, तो ये जो एरर है ये गाइज काफ़ी अलग अलग प्रॉब्लम की वजह से आता है। कई बार क्या होता है कि इसमें फ्लैशिंग का प्रॉब्लम आने पे भी ये एरर आने लगता है, कई बार ई एम एम सी डैमेज होने की वजह से भी आने लगता है, कई बार ई एम एम सी प्रोग्राम कर देते हैं तो उसके बाद ये एरर आने लगता है, कई बार ओप्पो कस्टम की जो फाइल होती है वो अगर इसमें नहीं रहती तब भी ये, ये एरर दिखाने लगता है। तो काफ़ी अलग अलग जो प्रॉब्लम होती है उसके वजह से इस प्रकार का जो एरर है वो स्क्रीन पे दिखाने लगता है। खास करके एम टी के का जो सी पी यू होता है उसमें ये एरर आपको देखने को मिलता है। अब इस फ़ोन को अगर हम ऑन कर रहे हैं तो इसमें एक कंडीशन बन रही है कि फ़ोन की जो ब्राइटनेस है वो काफ़ी कम दिखाई दे रही है। जैसा कि आपने यहाँ पे स्क्रीन पे देखा, ब्राइटनेस काफ़ी कम दिखाई दे रही है। तो एक बार हम बोर्ड को देख ले रहे हैं कहाँ काम का, काम हुआ है इसमें। तो आप यहाँ पे देखेंगे तो कहीं ना कहीं इसका एक थोड़ा पतरा है उसको कट किया गया है। अब इसमें काम क्या किया गया है वो तो मुझे नहीं पता, लेकिन कुछ ज़्यादा इसमें मुझे नहीं लग रहा कि काम किया गया है। हालांकि इसको फ़ोन को ऑन कर रहे हैं तो ब्राइटनेस इसकी काफ़ी कम आ रही है और साथ में डाउनलोडिंग not completed का एक एरर भी आ रहा है। तो इस एरर को आप नॉर्मली तरीके से कैसे फिक्स कर सकते हैं वो मैं आपको दिखाता हूँ। चलिए पीसी की स्क्रीन पे चलते हैं, उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ। अलग अलग जो प्रॉब्लम फॉल्ट आते हैं उनके अलग अलग सॉल्यूशन होते हैं। तो फर्स्ट जो सॉल्यूशन रहता है वो मैं आपको बताता हूँ कि किस तरीके से आप कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको अनलॉक टूल को ओपन करना है, उसके बाद गाइज आपको फ़ोन को कनेक्ट करना है करना है पीसी के अंदर। जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हैं, देखिए यहाँ पे आपको पोर्ट बना देना है, एम टी के का पोर्ट आ चुका है। अब नीचे यहाँ पे आपको स्पेशल एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है, उस पर क्लिक करना है। Oppo R M X D L fix पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद आपके पास जो भी मॉडल है उसको यहाँ पे सिलेक्ट करना है। जितने भी मॉडल आपको यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं उनमें से आपका जो मॉडल है उसको सिलेक्ट कर लेना है। मेरे पास रियलमी थ्री है तो रियलमी थ्री को मैंने यहाँ पे कंप्लीट फिक्स कर दिया है, ओके कर दिया है। अभी देखो Oppo R M X fix D L, अभी गाइज इसका जो <clears throat> port है इसको गाइज फिर से हमें यहाँ पे कनेक्ट करना पड़ेगा।
तो चलिए एक बार मैं निकाल के फिर से एक बार कनेक्ट करता हूँ फ़ोन को और उसके बाद देखते हैं इसके अंदर जो प्रॉब्लम आ रही थी वो यहाँ पे शो हो पाएगी या फिर नहीं हो पाएगी। अगर यहाँ पे शो कर गया, स्क्रीन पे यहाँ पे शो कर गया तो कहीं ना कहीं हमारी प्रो, प्रॉब्लम अब सोल्व हो जाएगी, ठीक है। तो एक बार वेट करेंगे, थोड़ा पोर्ट गाइज यहाँ पे थोड़ा प्रॉब्लम कर रहा है तो एक बार निकाल के वापस लगाना पड़ेगा मुझे और उसके बाद हम देखेंगे। तो गाइज वीडियो अगर पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके और नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए ताकि आने वाले जो वीडियोज़ हैं उनका नोटिफिकेशन गाइज आपको कंटिन्यू मिलता रहे। और गाइज ये जो प्रॉब्लम है वो आप इस तरीके से भी फिक्स कर सकते हैं, अदरवाइज़ इस तरीके से फिक्स नहीं होती तो कई बार फ्लैशिंग का प्रॉब्लम रहता है या फिर इसके अंदर ए, क्या बोलते हैं ओप्पो कस्टम की एक फ़ाइल आती है उससे भी प्रॉब्लम रहता है। तो एक बार फिर से गाइज मैं यहाँ पे पोर्ट कनेक्ट किया हूँ, अभी ठीक से नहीं हो पाया तो फिर से एक बार फिर से निकाल के लगाना पड़ेगा। फिर से हम यहाँ पे कनेक्ट करेंगे। कई बार गाइज यहाँ पे जो पोर्ट है वो प्रॉब्लम करता है एम टी के के अंदर, तो इस पर भी आपको थोड़ा ध्यान देना है क्योंकि एम टी के के अंदर जो पोर्ट है वो थोड़ा ज़्यादा ही प्रॉब्लम करता है। तो एक बार फिर से हम ट्राई करते हैं और उसके बाद देखते हैं इसकी प्रॉब्लम सोल्व होती है या फिर नहीं है। अभी फेल्ड आ चुका है। फिर से गाइज हम यहाँ पे मॉडल सेलेक्ट करेंगे और मॉडल सेलेक्ट करने के बाद फिर से पोर्ट बनाएंगे एक बार, ठीक है। देखिए एक बार फिर से पोर्ट बनाएंगे और यहाँ पे नीचे देखेंगे आप सेलेक्ट करेंगे। अभी मैं एक बार फ़ोन को कनेक्ट कर ले रहा हूँ, उसके बाद मैं यहाँ पे सिलेक्ट कर दे रहा हूँ। जैसे मैं यहाँ पे सिलेक्ट करूँगा, अभी गाइज ओके कर देता हूँ मैं, उसके बाद हम देखते हैं इसके अंदर क्या है। देखिए थोड़ी प्रॉब्लम हो रही है क्योंकि साथ में वीडियो बनाने में थोड़ा मुश्किल होता है, तो एक बार फिर से कनेक्ट करने की कोशिश करता हूँ। चलिए अब देखते हैं पोर्ट बना के, अभी हम पोर्ट बनाएंगे इसमें। देखिए पोर्ट बना, चलिए प्रोसेसिंग स्टार्ट हुआ। अभी गाइज आपको वेट करना है। देखिए डन हो गया ये, डीएल not completed का ऑप्शन आ रहा है नीचे, कोई बात नहीं, लेकिन ये ओके हो चुका है, ठीक है। चलिए मैं आपको फ़ोन दिखाता हूँ। ये फ़ोन है, देखिए ऑटोमेटिकली यहाँ पे फ़ोन कम्प्लीटली यहाँ पे ऑन होना स्टार्ट हो गया। एक चीज़ आप यहाँ पे नोटिस करेंगे, फ़ोन के अंदर जो ब्राइटनेस का प्रॉब्लम आ रहा था वो भी यहाँ पे सोल्व हो चुका है। जैसा कि आप स्क्रीन पे देख रहे हैं, पहले ब्राइटनेस कितना आ रहा था और अभी कितना आ रहा है। देखिए फ़ोन बूटिंग करना भी स्टार्ट कर दिया है। जो एरर इसमें आ रहा था वो भी फिक्स हो चुका है। और साथ में इसके अंदर एक प्रॉब्लम और दिखाई दे रही थी, जैसे कि ब्राइटनेस इसमें कम था, ऐसा लग रहा था कि कहीं ना कहीं लाइट के सेक्शन में प्रॉब्लम है, लेकिन देखने से ऐसी चीज़ें गाइज हमें अलग लगती हैं, लेकिन एक्चुअल में जो प्रॉब्लम होती है वो अलग होती है, ठीक है। इसलिए गाइज इसमें पहले हमने देखा कि ब्राइटनेस काफ़ी कम है और नीचे एक एरर आ रहा था, तो ऐसा लग रहा था कि कहीं ना कहीं सॉफ्टवेयर का फॉल्ट भी है और साथ में इसमें हार्डवेयर भी प्रॉब्लम है, लाइट का जो सेक्शन है उसमें भी प्रॉब्लम है, ठीक है। तो ऐसा इसमें नहीं हुआ, इसमें सिर्फ हमने यहाँ पे छोटा सा एक ट्रिक लगाया और उससे हमने गाइज इसकी जो प्रॉब्लम है उसको सोल्व कर दिया। तो गाइज ये जो चीज़ें होती हैं ना, ये आपके एक्सपीरियंस पे होती है। तो अभी फ़ोन बंद हो गया है, चलिए मैं आपको इसको चार्जर में लगा के दिखाता हूँ, कंप्लीट ऑन करके दिखाता हूँ।
और फिर देखते हैं ऑन करके कि कंप्लीट ऑन होगा या फिर नहीं होगा। ठीक है, कंप्लीट ऑन करके दिखाता हूँ क्योंकि पहले जो एरर आ रहा था उसके हिसाब से ये ऑन होगा या फिर नहीं होगा। तो चलिए एक बार मैं इसका बैक पैनल निकाल के बैटरी फिर से निकाल के लगा देता हूँ और उसके बाद ऑन करके देखते हैं। तो गाइज़ ये छोटी छोटी जो चीज़ें होती हैं इन पे आपको ध्यान देना चाहिए। ये गाइज़ आपके एक्सपीरियंस पे ए, काम करती हैं कि आपके पास कितना एक्सपीरियंस है। अगर आपके पास अच्छा खासा एक्सपीरियंस है तो गाइज़ आप कहीं ना कहीं जो फॉल्ट है उसको फाइंड आउट कर ही लेंगे। ठीक है, अब इसमें अगर हम इस अनलॉक टूल से ये जो एरर है इसको सोल्व नहीं कर पाते तो ओप्पो कस्टम डाल सकते थे, फ्लैशिंग कर सकते थे, उसके बाद में नहीं होता तो हमें कहीं ना कहीं ईएमएमसी को चेक करना पड़ता। बैड हेल्थ हो सकती थी ईएमएमसी की, या फिर फिर किसी ने प्रोग्रामिंग किया होगा ईएमएमसी में जिसकी वजह से ये प्रॉब्लम इसमें आ गई होगी। ठीक है, तो ये अलग अलग फॉल्ट रहते हैं। अगर इसके बारे में आपको ज़्यादा जानकारी चाहिए तो कमेंट सेक्शन के अंदर बताइएगा, आने वाले वीडियो के अंदर गाइज मैं आपको इसके बारे में ज़रूर बताऊँगा। तो यहाँ पे गाइज जो फॉल्ट है वो हमने यहाँ पे सोल्व कर दिया है, जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं फ़ोन कंप्लीट ऑन हो चुका है, ब्राइटनेस भी अच्छी खासी आ चुकी है इसमें, और जो एरर आ रहा था वो भी सोल्व हो चुका है। तो ये जो चीज़ें होती हैं ये गाइज आपके एक्सपीरियंस पे होती हैं। तो आज की इस वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए, ताकि आने वाले जो वीडियोज़ हैं उनका नोटिफिकेशन आपको कंटिन्यू मिलता रहे।